आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। लेके आए हैं Future Group के बारे में लेटेस्ट खबर। यहां पर डॉलर पावर फिर से स्ट्रांग बढ़ रही है। अमेजन ट्राई कर रहा है किसी तरह से फिर से अपना स्थापित किया हुआ पोजीशन वापस ले। मंडे को एक रिएक्शन एक्सपेक्टेड होगा जो अमेजन ने यहां पर Future Retail के खिलाफ केस फाइल करने की शुरुआत कर दी है। देखिए दोस्तों, दो की इंफॉर्मेशन लेके आए हैं यहां पर, और यह इंफॉर्मेशन की बात हमने अपने मित्र अमित जी से भी पूछी है और उनके हिसाब से ये क्या हो सकता है आगे, ये प्रक्रिया आपको समझाएंगे यहां पर। तो सबसे पहले न्यूज की बात करते हैं, फिर बताएंगे अमित जी का ओपिनियन क्या है यहां पर। जैसा एक्सपेक्टेड था, अमेजन ने यहां पर सबसे पहले जो आपका डिले गेम चला रहे हैं उसको फर्दर एनहांस करने की कोशिश की है with the help of dollar power. गए हैं एनसीएलटी के पास। एनसीएलटी के पास जाने का कारण जो CCI का डिसीजन उन्होंने लिया है उसके अगेंस्ट, और सुप्रीम कोर्ट में जो हाई कोर्ट ने डिसीजन लिया है CCI के ऊपर, उसके ऊपर स्टे लेने के लिए गए हैं। अब दोनों की खबर का पूरा डिटेल में बताते हैं। This is as per the source media news as well as well as our sources. Saturday रात को इन्होंने एनसीएलटी में केस फाइल कर दिया है CCI के against to challenge the decision. अब डिसीजन क्या है, देखिए CCI ने कहा है फ्यूचर कूपन और अमेजन की डील को सस्पेंड कर दिया है। उसके खिलाफ कह रहे हैं कि अप्रूवल के बाद ये इसको चेंज नहीं कर सकते हैं, इसलिए एनसीएलटी में चले गए हैं अपनी कंप्लेन लेकर CCI के खिलाफ। तो ये तो बहुत क्लियर सिंपल केस था। हमने पूछा अमित जी से कि क्या यहां पर CCI इस तरह का डिसीजन ले सकती है, तो अमित जी ने कहा है CCI के पास पूरा अप्रूवल अथॉरिटी होता है, CCI is always deal are looking forward. So ये तो लीगल क्लियरली इस केस में तो कोई ज्यादा दम नहीं है। एनसीएलटी का जो स्पेसिफिक व्यू उन्होंने बताया है उनके हिसाब से, ये तो उन्होंने सिर्फ फॉर्मेलिटी के लिए अप्लाई किया। उन्हें भी बताया है कि NCLT will follow CCI instruction, क्योंकि CCI के पास पूरी अथॉरिटी है for checking the conditions of the market, और बगैर डॉक्यूमेंट के भी they can challenge the deal और they can reverse the deal अगर उनको लगता है कि कंपटीशन किसी वजह से खत्म हो रहा है। तो ये तो क्लियर कट उन्होंने बोला है, यहां पर कोई दिक्कत नहीं है। ये this is print media news, दो सोर्सेज के अकॉर्डिंगली यहां पर CCI का सस्पेंशन का डिसीजन एनसीएलटी में चैलेंज किया गया है बाया अमेजन। अब अगली जो खबर है वो इंपॉर्टेंट है और इसका क्या इंपैक्ट होगा ये चीज बढ़िया है। खबर पहले बताते हैं, इन्होंने जो हाई कोर्ट का डिसीजन आया था जिसके ऊपर उन्होंने कहा है कि सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट का जो सुनवाई है उसको स्थगित कर दी जाए, अब उसके ऊपर स्टे लेने की बात कर रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट में आपको पता ही है जनवरी 11 को हियरिंग है इस केस की, और इसमें हरीश साल्वे जी ने पहला जो प्रस्तुतिकरण करेंगे वो ये बात का करेंगे कि ये जो डील की डिस्कशन चल रहा है, क्योंकि डील इलीगल है अब CCI के अकॉर्डिंगली, तो इस मामले को ही टोटल रफा दफा कर दिया जाए यहां से, और यहां पर Future Group को अप्रूवल दे दिया जाए for selling their asset to Reliance Industries. तो हमने इसके बारे में अमित जी से पूछा और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें बहुत लंबा डिस्कशन हुआ हमारा, करीब आधा घंटा डिस्कशन हुआ है। ये खबर कभी एक घंटे, एक घंटे पहले की खबर है और सोर्स मीडिया के अनुसार हमने यहां पर इसको पहले ही अपने मित्र से पूछा है। ऐसे ही खबर आई तभी हमने पूछना शुरू किया कि अब सुप्रीम कोर्ट के पास क्या ऑप्शन होता है, क्योंकि लीगली ये एक राइट स्टेप है जो अमेजन ने लिया है। देखिए अब नीचे का कोर्ट, यहां पर इस केस में हाई कोर्ट का मल्टी बेंच ने एक स्टे ऑर्डर पास किया है। लीगली कोई भी एंटिटी, चाहे वो देश की हो चाहे विदेश की हो, एक लोअर कोर्ट के डिसीजन को हायर कोर्ट में चैलेंज कर सकती है। So this is a very legal point from his perspective. और अब डिपेंड करता है कि अमेजन क्या-क्या डॉक्यूमेंट यहां पर लेके आएगा जिसके वजह से इसको स्टे लेने की कोशिश करेगा। अब यहां पर एक तरह से काल्पनिक पोजीशन समझिए, हमने पूछा कि क्या हो सकता है यहां पर जिसकी वजह से अमेजन को केस जीता जा सके, तो उन्होंने कहा है कि एक चीज है जो अमेजन के पास में पॉजिटिव हो सकती है, अगर किसी तरह से वो ये प्रूव कर पाए कि इस सस्पेंशन के बाद उनकी कंपनी को जो इंडिया में डैमेज हो रहा है वो इररिपेयरेबल है, इस वजह से इस डील को फिर से स्थगित किया जाए और हमें स्टे चाहिए। तो ये एक की पोजीशन बन के आ रही है अमित जी के अकॉर्डिंगली, जो इस केस में थोड़ा सा डिले करा सकती है। तो हमारे हिसाब से ये जो न्यूज है, second part of the news, जहां पर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया है, this might create a small knee jerk reaction कल मार्केट में। तो यहां पर दूसरे सोर्सेज के अकॉर्डिंगली जो पिटीशन फाइल किया गया है, ये यहां पर इसकी इमरजेंसी सिचुएशन में आर्बिट्रेशन की डिस्कशन कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के साथ में, अगले हफ्ते में इसका डिस्कशन होगा। तो stay for the stay, Amazon is not going to let it go very easily. और यहां पर अप्रोच जो सुप्रीम कोर्ट के किया है, उन्होंने Future Group को यहां पर मना किया है एसेट सेल के लिए जाने के खिलाफ। अब इसका इंप्लीकेशन क्या होगा अगर यहां पर स्टे मिल जाता है? यहां पर this week will be very interesting. Future Retail की जो सुनवाई होगी वो जनवरी 11 की तारीख दी है और Future Retail के अकॉर्डिंग उन्होंने कोई भी गलत काम नहीं किया, they have not done any bad deal at all. May see a fall. उसका रीजन क्या है Future Retail में? देखिए अगर यहां पर स्टे मिल जाता है तो we will be back to the same position जिसकी वजह से यहां पर स्टॉक ने अप मूवमेंट दिखाया था। देखिए स्टॉक यहां पर 50 के आसपास चल रहा था और इसने जब स्टे मिला तो 55 के पास जाकर 52 के आसपास बंद हुआ है, Future Retail की बात करें तो, और फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन 50 से 55 हो गया है। तो ये एक जो अप मूवमेंट दिखाया है 5 रुपए के आसपास, ये वापस रिवर्स हो सकता है अगर हाई कोर्ट के डिसीजन के ऊपर सुप्रीम कोर्ट स्टे दे दे। और ये स्टे की कोशिश करेंगे कि ये यहां पर 10 तारीख को ही ले लें, क्योंकि 11 तारीख को मेन केस की सुनवाई है, तो यहां पर सुप्रीम कोर्ट को कोशिश की जाए कि 10 तारीख को ही ये स्टे मिल जाए। तो उम्मीद लगाई जाएगी हमारे हिसाब से अगर नीजर्क रिएक्शन आएगा तो 50 रुपए तक Future Retail का भाव जा सकता है।
उसके नीचे यहाँ जितने भी ये बाइंग हो रही है, ये बहुत अच्छी सपोर्ट बन रही है। अब यहाँ पर समझिए इस बात को, तो ये यहाँ पर आएगा तो बाइंग अपॉर्चुनिटी है आपके लिए 50 के आसपास, बहुत तगड़ी स्ट्रॉन्ग बाइंग अपॉर्चुनिटी है। यही चीज अगर आप फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन को देखें तो देखिए फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन पिछले तीन दिनों के मुकाबले फिफ्टी रुपीज फिफ्टी पैसे के मुकाबले इसने अप मूव दिखाया है पचपन रुपए तक का। तो ये की इंडिकेटर दिखा रहा है यहाँ पर, क्योंकि उसका गैप सबसे ज्यादा है डील के रेफरेंस में, तो ये आर्बिट्रेशन अपॉर्चुनिटी के हिसाब से लोग बाग इसको खरीद रहे हैं। यहां पर जो नीचे आएगा वो पचास के आसपास आने की उम्मीद है इसकी, पचास इक्यावन के आसपास। तो यहां पर बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा हमारे हिसाब से। इंटरेस्टिंग वीक अहेड, जो भी जैसा भी होगा we are here, we will keep you posted. और अगर लाइव आने की जरूरत हुई तो हम ऑनलाइन भी आपके पास लाइव, लाइव आएंगे। Future Group के अकॉर्डिंगली उन्होंने कोई भी गलत काम नहीं किया है and they want legally completion of their asset sale, ताकि जॉब बचा सके और साथ-साथ में जो लेंडर्स है उनका पैसा भी वहां पर दे सके। मंडे प्राइस एक्शन हमारे हिसाब से रेंज बाउंड रहेगा। ये अच्छी अपॉर्चुनिटी अगर लोअर रेंज में आता है, we also have cash with us and we may buy further. यहां पर आपको स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर कर रहे हैं। मार्केट कैप की दृष्टि से देखें तो टोटल मार्केट कैप यहां पर 6,800 करोड़ के अप्रॉक्सीमेटली है, जिसकी वैल्यूएशन 24,000 करोड़ के आसपास reliance ने करके अपना स्टेक लेने की कोशिश की है यहां पर। दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Please continue to hold, please consult your financial adviser. अगर हमारे साथ ट्रेनिंग करनी है तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।